नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? बहुत बार ऐसा होता है कि हमें लगता है कि हम इस चीज़ को नहीं प्राप्त कर सकते हैं, कोई सपना हम देखते हैं लेकिन चार दिन उसके लिए प्रयास करते हैं, पाँचवें दिन लगता है कि हमारे बस का नहीं है, हम इस चीज़ को नहीं कर सकते। तो प्रॉब्लम आप में ये है कि आपका बिलीफ सिस्टम आपके साथ नहीं चल रहा है। बिलीफ सिस्टम क्या होता है कि पहले अपने आप पे भरोसा करना सीखिए। एक सवाल मैं अक्सर लोगों से पूछता हूँ कि सबसे पहले चाँद पे कौन गया? सबसे पहले चाँद पे नील आर्मस्ट्रांग नहीं गए, सबसे पहले चाँद पे नासा का वो इंजीनियर गया, उसकी सोच गई कि हम लोग चाँद पर पहुँच सकते हैं। जिस दिन मैंने एक सपना देखा कि मैं इस एग्जाम की तैयारी करूँगा, तो पहला मेरा वो सपना था, वो सोच थी, वो बिलीव था कि मैं इस एग्जाम को क्वालिफाई कर सकता हूँ, मैं इस एग्जाम में सफल हो सकता हूँ, मैं एसडीएम बन सकता हूँ, वो सबसे इंपॉर्टेंट था। वैसे ही अगर आपने कोई भी सपना देखा है, कोई भी ड्रीम आपके मन में है, तो सबसे पहले अपने बिलीफ सिस्टम को वो विश्वास होने दीजिए कि आप कर सकते हैं। वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। एक एग्जाम्पल है, रेस्टोरेंट का एग्जाम्पल है, ये द सीक्रेट किताब है रोंडा ब्रायन की, उसमें एग्जाम्पल समझाया गया है कि जब हम रेस्टोरेंट में जाके खाने का ऑर्डर देते हैं और बोलते हैं कि चावल दाल सब्जी लेते आओ, उसके बाद हम क्या डाउट करते हैं? हम कभी डाउट नहीं करते। हम टिश्यू पेपर से प्लेट साफ कर रहे होते हैं, टिश्यू पेपर से चम्मच साफ कर रहे होते हैं कि मेरा कुछ देर दस मिनट में, पाँच मिनट में खाना आ रहा है, और डिले होता है तो हम वेटर पे गुस्सा आते हैं कि खाना क्यों डिले कर रहा हो, या हम डाउट करते हैं कि खाना लाएगा कि नहीं लाएगा, पता नहीं मेरे किस्मत में खाना लिखा है कि नहीं लिखा है, आज क्या अगर भगवान अगर खुश होंगे तभी खाना देंगे, ऐसा कुछ सोचते हैं क्या हम? कभी नहीं सोचते हैं। वही बिलीफ सिस्टम होता है। एक बार आपने इस यूनिवर्स को, इस ब्रह्मांड को अपना मैसेज दे दिया कि मुझे ये चीज़ चाहिए, उसके बाद आपको डाउट नहीं करना है, उसके बाद कभी भी ये संदेह नहीं करना है कि मेरा खाना आएगा कि नहीं आएगा, आज मैं भूखा ही रह जाऊंगा क्या, इस जीवन में मुझे खाना मिलेगा कि नहीं मिलेगा। नहीं, यही गलती, हम लोग इतना ज़्यादा निगेटिव हो जाते हैं, इतना ज़्यादा हम लोग समाज के निगेटिविटी को देखकर अपने आप को इतना निगेटिव बना लेते हैं कि हम बिलीव ही नहीं कर पाते हैं कि हम कर सकते हैं। सबसे पहले अपने अंदर वो बिलीफ सिस्टम लाइए, और बिलीफ सिस्टम लाने का एक बेस्ट तरीका है कि अपने दीवार पर अपना नाम लिख के जो भी चीज़ ड्रीम पाना चाहते हैं उसको रख दीजिए। बाथरूम में आप जहाँ बैठते हैं कमोड पर, उसके सामने उस चीज़ को रख दीजिए कि सुबह उठ के मैं जब भी जाऊँ तो मेरी नज़र पे पड़े, मेरी नज़र से मेरा ड्रीम कभी भी ओझल नहीं होना चाहिए, क्योंकि समाज में निगेटिविटी है। वो कहानी जो है हाथी वाली कहानी बिल्कुल परफेक्ट कहानी है कि हाथी के पैर में जब हाथी छोटा होता है तो उसको हम लोग रस्सी से बांध देते हैं और हाथी नहीं तोड़ पाता है। उसके बाद हाथी ये मान लेता है पूरी ज़िंदगी कि मैं इस रस्सी को नहीं तोड़ पाऊंगा। उसके बाद हाथी की क्षमता इतनी होती है कि वो लोहे की जंजीर को तोड़ दे, लेकिन वो रस्सी को कोशिश ही नहीं करता कि मैं तोड़ सकता हूँ। हमारे साथ भी यही दिक्कत है, हम अक्सर उसी सोच में पड़े हुए हैं, उसी बिलीफ सिस्टम में, निगेटिव बिलीफ सिस्टम में फंसे हुए हैं कि हम नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते, मैं ये जानना चाह रहा हूँ, क्या कमी है?
ऐसा तो नहीं है कि आप पहली बार चांद पे जा रहे हैं, सूरज पे जा रहे हैं। हर साल जितनी वैकेंसी आती है उतने बच्चे सेलेक्ट होने ही होने हैं। आप क्यों नहीं हो सकते हैं? क्योंकि आप में वो बिलीव नहीं है। आप एक बार चिल्ला के ये नहीं कह सकते हैं कि हाँ मैं कर सकता हूँ, क्योंकि मैंने अपना नाम दीवार पे लिखा हुआ था SDM Rahul Sinha. दिन रात मैं उस नाम को देखता था SDM Rahul Sinha, और हमेशा अपने आप से वो कमिटमेंट करता था कि नहीं मुझे करना है। तो अगर आपको भी लगता है कि आपको इस चीज़ पानी है, किसी भी ड्रीम को पाना है, एक एसडीएम बहुत छोटा सा चीज़ है, बहुत छोटा सा सपना है, किसी भी चीज़ को अगर आप पाना है तो सबसे पहले आप अपने चारों तरफ, अपने दीवार पर, अपने मोबाइल पे, अपने बाथरूम में, अपने वार्डरोब में, हर तरफ वो लिख के चिपका दीजिए कि मुझे ये चीज़ पाना है, कि हमेशा आपकी नज़र से गुजर सके। आप अभी वीडियो देख रहे हैं तो उस कमेंट में लिख के अपना नाम और अपना ड्रीम लिख के हिम्मत कीजिए कि मैं ये कर सकता हूँ। वो बिलीफ सिस्टम, वो विवेकानंद ने अपनी किताब में बताया है कि एक शब्द होता है ए यू आर ए, ऑरा। हमारे आसपास एक ऑरा होता है और वो ऑरा ही हमें हमारे ड्रीम को, हमारे गोल को अचीव करने में मदद करता है। जैसे अगरबत्ती के आसपास उसका धुआं रहता है और जो भी उस रेंज में जाएगा उसको वो अगरबत्ती की खुशबू आएगी, वैसे ही आपके आसपास भी आपका ऑरा होता है। तो अगर आप निगेटिव ऑरा में जी रहे हैं तो आपके लाइफ में हमेशा निगेटिव होता रहेगा। लोग कहते हैं किस्मत से सफलता मिलती है, मैं कहता हूँ किस्मत से सफलता नहीं मिलती, मेहनत से सफलता मिलती है। आपके मेहनत में अगर वो बात है, अगर मेहनत आप उस कदर कर देंगे आपको सफलता मिलेगी। छोटा सा उदाहरण देता हूँ कि कई बच्चे आप देखते होंगे यूपीएससी में कि पिछले रैंक, पिछली बार सिलेक्शन में उनको आईआरएस मिला, आईपीएस मिला, फिर आईएएस बने। अगर किस्मत है तो उनके साथ हर साल किस्मत क्यों साथ दे रही है उनका? अगर एक ही बार किस्मत साथ देगी तो किस्मत कुछ भी नहीं है। The harder you work the luckier you will become. जितना आप मेहनत करते जाएंगे उतना आप लक्की होते जाएंगे। एक बड़ी अच्छी इंग्लिश की कहावत है। तो बस मेहनत कीजिए और बिलीव कीजिए। आज से एक बार कम से कम अपने आप से बात कीजिए और कहिए कि मैं क्यों नहीं सफल हो सकता हूं, ऐसी क्या कमी है मुझ में जो सफल नहीं हो सकता हूं, और कौन रोकता है मुझे। वो बिलीफ सिस्टम अपने अंदर लेके आइए, वो अपने अंदर स्ट्रांग लेके आइए कि कौन कहता है कि आसमान में सुराग नहीं हो सकता, कि कौन कहता है कि आसमान में सुराग नहीं होता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। तो एक बार एक पत्थर तो तबीयत से उछाल के देखिए कैसे सफलता नहीं मिलती है। कोई नई बात नहीं है सफलता के लिए, सिर्फ आपको मेहनत करना है और बिलीव होना चाहिए। बिलीव होगा तो आप जरूर मेहनत कीजिएगा। आज से आपके अंदर कोई भी एक बार चैलेंज कर दे कि आपका नहीं हो सकता है तो आप उसको उल्टा चैलेंज कीजिएगा कि मैं चैलेंज करके दे रहा हूं कि मेरा होगा और देखो कैसे होगा। 2024 मेरा है, 2024 में ही मेरा सिलेक्शन होगा, किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन होना है। इतना आप अपने अंदर कॉन्फिडेंस ले आइए, इतनी अपने अंदर ऊर्जा ले आइए और कुछ नहीं चाहिए सफलता के लिए, बस यही छोटा सा चीज़ चाहिए। जब मेरा सिलेक्शन हो सकता है, मेरे टेंथ में 52% मार्क्स थे, इतनी ठोकरें खाई मैंने, इतना निगेटिविटी के अंदर मैं दबा हुआ था, लेकिन जब मेरा बिलीफ सिस्टम काम करना शुरू कर दिया, उसके बाद से मुझे कोई नहीं रोक सकता है आज के डेट में। और अक्सर मैं ये कहता हूँ कि ये एक छोटी सफलता थी मेरे लिए, मैं जीवन में और भी बहुत कुछ अचीव करूँगा, यहाँ मैं रुका नहीं हूँ। ज़िंदगी के सफ़र में रास्ते कहाँ ख़त्म होते हैं, मंजिलें वहीं हैं जहाँ ख्वाहिशें थम जाएँ। तो मंजिल मेरी ये नहीं है, और आगे जाना है, और भी सपने हैं, और भी चीज़ें हैं जिसको मैं अचीव करूँगा। बस आपसे भी ये रिक्वेस्ट है मेरा कि आज के बाद से अपने मुंह से कभी भी एक निगेटिव शब्द नहीं निकालिएगा कि मेरा कैसे होगा, मेरे साथ ये दिक्कत है, कुछ नहीं, मेरा होगा। और अपने नाम के साथ जो भी आपका ड्रीम है उसको लिख के देखिए, ज़रूर आपको सफलता मिलेगी।